नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका मेरा इस चैनल पर। मैं हूं skdas। तो साथियों, आज हम लोग आए हैं ऊपर पहाड़ आपको दिखाने के लिए। आज हम लोग पहाड़ ऊपर आए हैं घूमने के लिए। हमेशा Rourkela से दो पहाड़ आप लोग देखते हैं। तो साथियों, ज़िंदगी में कुछ करने के लिए आपको कुछ अलग करना होगा और अलग करने के लिए आपको अच्छा टैलेंट की ज़रूरत पड़ती है, जो सबके पास होता है, लेकिन सब कोई अपना टैलेंट को दिखा नहीं पाते हैं। कोशिश कर रहा हूँ आप लोगों को मैं अच्छा से अच्छा पिछला पिछला जो भी हम लोग वीडियो बनाए हैं उसमें कोशिश किया मैं आपको अच्छा से अच्छा जानकारी देने के लिए, जो Rourkela हॉकी वर्ल्ड कप दो हज़ार तेईस का बारे में आपको जानकारी देने का कोशिश किया मैं। सब सागवान का गाछ सब भरा हुआ है, जो कि आप लोग जानते हैं सागवान का गाछ काफ़ी महंगा होता है। काफ़ी सागवान का गाछ सब है। यहाँ में छोटा सा एक मंदिर है गणेश भगवान का। हरियाली देखेंगे तो फिर मज़ा आ जाएगा। आपको विश्वास ही नहीं होगा कि मैं Rourkela का कोई पहाड़ में घूम रहा हूँ। हरियाली इतना ज़बरदस्त है कि मज़ा आ जाएगा घूमने में आपको। ये मंदिर है यहाँ में, हरियाली कितना ज़बरदस्त है, सब सागवान का गाछ सब भरा हुआ है। आज हम लोग सोच के आए थे कि पहाड़ का यात्रा किया जाए, जो देखते हैं इधर से रास्ता मिलेगा या, या नहीं मिलेगा। यहाँ में बाबा भोलेनाथ का मंदिर है। हरियाली देखेंगे तो फिर काफ़ी अच्छा लगेगा।
हरियाली तो काफ़ी अच्छा है, देखेंगे तो फिर दिल खुश हो जाएगा। काफ़ी अच्छा हरियाली है। ये मंदिर आप देख रहे हैं जब ये बंद हुआ है, सुबह को पूजा वूजा हुआ होगा। नंदी जी महाराज बाहर में विराजमान है। जंगल तो देखने में आपको काफ़ी मज़ा आ जाएगा।
उधर भी है, उधर तो जंगल है, इधर भी जंगल है।
चलिए हम लोग रास्ता ढूंढने की कोशिश करते हैं ऊपर जाने का, क्या हमें रास्ता मिल पाएगा या फिर दूसरा रास्ता खोजना पड़ेगा। लेकिन अब ये लगता है इधर से रास्ता नहीं है, तो बांस गाछ सब है, आगे में चट्टान सब है। इधर से तो साथियों इधर से लगता है रास्ता नहीं है, आगे में चट्टान सब है। काफ़ी हरियाली है, आप लोग देख रहे हैं। कभी जंगल सफारी करने का शौक था, हालांकि पूरा नहीं हुआ। यहाँ से आप लोग थोड़ा बहुत देख रहे हैं जो दीप्ति होटल है, और उस पार में पहाड़ है जो दीप्ति होटल से सटा हुआ पहाड़, और हम लोग चढ़े हैं नया बाजार से सटा हुआ पहाड़ में। चट्टान काफ़ी, इधर से रास्ता नहीं है। तो साथियों इधर से रास्ता नहीं मिला, आप देख रहे हैं सब चट्टान सब है। चलिए दूसरा रास्ता हम लोग खोजने की कोशिश करते हैं, या फिर कामयाब हो पाएंगे या फिर नहीं, ये देखते हैं। चलिए आखिरकार अभी हम लोगों को फिर नीचे जाना होगा, रास्ता तो हम लोगों को नहीं मिला। चलिए देखते हैं, कोशिश करते हैं, दूसरा रास्ता हम लोग ढूंढने की कोशिश करेंगे। लेकिन कोशिश करूंगा मैं आपको आज pahad के ऊपर से Rourkela का नज़ारा दिखाने के लिए।
चलिए अब आखिरकार हम लोग को इस रास्ता से अब नीचे उतरना होगा। आखिरकार इस गली से हम लोग को रास्ता मिल गया है। कुछ ऊपर चढ़ने के बाद आपका ये आपका गुरु नानक पब्लिक स्कूल है और ऊपर जो टावर देख रहे हैं आप, जो Rourkela स्टील प्लांट का है। चलिए साथियों अब चलते हैं ऊपर, रास्ता कैसे रहेगा
वो ऊपर जाने के बाद पता चलेगा।
तो भाई जी साथ दे रहे हैं ऊपर में जाने के लिए, कौन रास्ता से हम लोग चलेंगे। चलिए यहाँ से फिर हम लोग को घूमना पड़ा।
देखते
चलिए आज हम लोग ठान लिए हैं तो यानी ठान लिए हैं, आपको दिखाना है ऊपर से Rourkela का नज़ारा, तो फिर आपको दिखाना है।
हाँ देखा जी, वो भी आएगी
ये भाई साहब भी है जो मेरा साथ साथ दे रहे हैं।
सीधा सीधा
यहाँ से आप नज़ारा देख रहे हैं बाहर Rourkela स्टील प्लांट और Guru Nanak public school, Guru Nanak plant आप यहाँ से देख रहे हैं।
ଏପଟୁ
काफ़ी अजीबोगरीब लग रहा है। pahad के ऊपर हरियाली काफ़ी अच्छा है।
नेचुरल
यहाँ सब नया बाजार का नज़ारा आप देख रहे हैं। चलिए भाई साहब कौन रास्ता से लेके चलेंगे,
ରାସ୍ତାଟା ଟିକେ ଦେଖିଦେବା, ନହେଲେ ମୁସ୍କିଲ ହେଇଯିବ।
काफ़ी कठिन रास्ता है। <laughs> आप देख रहे हैं बिल्कुल चढ़ान, काफ़ी अच्छा चढ़ान है, लेकिन आपका जोश और जुनून अच्छा है तो कोई भी लड़ाई को आप जीत सकते हैं, ये कहा जाता है। काफ़ी दूर तक हम लोग आ गए हैं।
ଆମେ ତ ଏଠିକା
कुछ डाली सबको तोड़ तोड़ के हम लोग को जाना पड़ रहा है क्योंकि रास्ता पहले से बनाया हुआ नहीं है।
बनाए थे।
लेकिन ये मेरा पहला pahad का यात्रा है। कभी शौक था जंगल यात्रा या फिर जंगल सफारी के लिए, लेकिन कभी सपने पूरे नहीं हुए। काफ़ी चट्टान सब है, देख रहे हैं साथियों आप लोग, टोटल ये चट्टान सब है, सब चट्टान सब है।
डर भी लग रहा है गिर जाएंगे बोले। देख रहे हैं आप लोग कितना नीचे है। तो भाई साहब हम लोग ऊपर आ गए हैं। यहाँ से Rourkela का नज़ारा कैसे दिखा गया हम लोग देखने की कोशिश किए। चलिए देखते हैं अभी। और भाई जी उधर नहीं चलेंगे,
नहीं सर, मैं देख रहा हूँ थोड़ा।
बहुत लंबा रास्ता हो जाएगा। काफ़ी झाड़ी है, सब सागवान का सागवान का बागान लग रहा है, सब सागवान का गाछ सब भरा हुआ है, काफ़ी हरियाली है। तो हम लोग पूरा टॉप में आ गए हैं। चलिए अब रिटर्न चला जाए। यहीं से मैं आपको दिखाने का और कोशिश करूँगा नज़ारा यहाँ सब देखिए। चलिए साथियों अब नीचे चला जाए। चलिए हम लोगों का एक कोशिश था कि इस पहाड़ में ऊपर से Rourkela का नज़ारा को देखा जाए, Rourkela शहर को। बगल में पहाड़ देख रहे हैं, ये नया बाजार आपका। आने का तो आ गए हैं, अब यहाँ से फिर रिटर्न जाना है। रास्ता कठिन है लेकिन संघर्ष जारी है। इसी पत्थर को दिल पत्थर कहा जाता है क्योंकि इसका जो आकार है दिल जैसा बना हुआ है। चलिए चलते हैं धीरे धीरे करके। भाई साहब नीचे रास्ता काफ़ी कठिन है, यहाँ सब गिर जाएंगे तो फिर डायरेक्ट नीचे की बार में।
नहीं सर, मैं हूँ ना।
लेकिन <laughs> यहाँ से नया बाजार कितना, Rourkela का शहर का नज़ारा यहाँ सब देख सकते हैं।
अब चले सर।
रेल लाइन भी दिख रहा है जो ट्रेन जा रहा है, मालगाड़ी। चलिए चला जा। रास्ता देख कैसे डर लग रहा है,
कुछ नहीं होगा सर, मैं हूँ ना।
देख रहे हैं कितना मुश्किल से उतारा जा रहा है।
रास्ता काफ़ी कठिन है, देख रहे हैं। देखिए साथियों कैसे है रास्ता, कैसे आप देखिए रास्ता कैसे हम लोगों को बनाना पड़ रहा है। भाई साहब तो सब चप्पल उप्पल सब खोल लिए।
आदत है ना सर। यहाँ पत्थर है, यहाँ रखिएगा सर।
हाँ हाँ, अरे बाप रे, चलिए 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 ठीक है।
ओ भाई
रास्ता तो काफ़ी कठिन है, जो कि इधर से भी रास्ता नहीं है, हम लोग रास्ता बनाते हुए आए थे और रास्ता रास्ता पहले यही था, ये कहा जाता है।
नहीं सर, यही पहले रास्ता था।
ए भाई आते समय तो बहुत अच्छा आए थे,
आपको दिल पत्थर दिखा रहा हूँ सर,
लेकिन लेकिन जाते समय <laughs> नीचे इतना खाई दिख रहा है, उतरने में एकदम डर टाइप का लग रहा है। रास्ता आप लोग देख रहे हैं काफ़ी कठिन है। पत्थर जो आप देख रहे हैं बिल्कुल दिल का तरह बना हुआ है, दिल का तरह बना हुआ है, इसलिए इसको दिल पत्थर कहा जाता है। चलिए अब चला जाए धीरे धीरे करके। संग काफ़ी कठिन है रे भाई, यहाँ से उतरना बहुत मुश्किल हो जाएगा लग रहा है। यहाँ उतरने में तो बारह बज जाएंगे भाई साहब, कुछ सपोर्ट लेके उतरना होगा। इतना देखिए।
उसको पकड़िए सर,
हाँ चलिए यहाँ से तो मैं उतर जाऊंगा, चलिए आप आगे चलिए,
पिछल जाएगा सर, उसको पकड़ लीजिए ना पहले,
चलिए इसका सपोर्ट लेके उतरूंगा। चलिए चलिए, हाँ चलिए, लगभग मैं आ चुका हूँ।
उखड़ जाएगा।
चलिए रास्ता तो भाई साहब बहुत कठिन है। चलिए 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 ठीक है।
बस पहुँच ही गए, चप्पल पहन लेते हैं।
देख रहे हैं आप लोग कितना ऊंचाई से हम लोग आए हैं, तो नीचे जाना है भाई साहब। चलिए उधर से चलेंगे।
रास्ता लग रहा है पहुंच गया होगा ना। तो आखिरकार हम लोग नीचे आ गए सर जी, काफ़ी ऊपर चढ़ान था, मतलब हम लोग टॉप में गए थे और अभी हम लोग नया बाजार में नीचे में बस्ती में उतर गए हैं। ये भाई साहब, इसको मैं thank you कहना चाहूँगा जो बहुत मदद की हमको।
कोई बात नहीं सर, आपके लिए तो कुछ भी कर सकते हैं।
<laughs> चलिए बहुत अच्छा है। तो साथियों उस पहाड़ के ऊपर से मैं आपको दिखाने का कोशिश किया Rourkela शहर pahad का यात्रा, थोड़ा सा मैं कोशिश किया। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, आपका भाई एस के दास को सपोर्ट कीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम।